क्या आप एक ऐसे अंड़े के बारे में जानते हैं जिसे खाने के बाद आपको कोई विमारी नहीं होगी और ना ही किसी वीटामीन की डैफिशेंसी होगी तो अगर आप इस अंड़े के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो एंड तक जरूर देखें नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनिल पर स्वागत है जहां पर हम खाने से रिलेटेड इंटरस्टिंग फैक्स बताते हैं जो कि आप अपनी डे टो डे लाइक मेर इस्तमाल कर सकते हैं तो आज हम जिस चीज के बारे में डिस्कस करेंगे वो है अंडा यह जितना छोटा दिखता है इसके फाइदे उतने ही जादा है दूद के बाद अंडे को टीपे सोर्स ओफ प्रोटीन माना जाता है और हम जानते हैं यह प्रोटीन हमारे शरीर के लिए कितना जरूरी होता है तो अपनी प्रोटीन इंटेक रिक्वाइर्मेंट पूरी करने के लिए अंडा बहुत इंपोर्टेंट होता है क्योंकि ओनन आवरेज एक अंडे के अंदर 6 ग्राम प्रोटीन होता है जो की 50-50 परसंट डिवाइड होता है एक वाइट में और योग के अंदर ये तो हो गए इसके प्रोटीन की बात अब हम डिसकस करते हैं अंडे के फैट के बारे में अंडे के अंदर जो फैट होता है वो मोसली एक योग के अंदर पाया जाता है और ये फैट हमें 50-60 किलो कैलरीज एनरजी प्रोवाइड करता है और इसी के साथ साथ कुछ फैटी एसीड भी हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी होते हैं अंडे से हमें वो भी मिलते हैं और कुछ मिलमेल्स जैसे कैल्शियम, आईरन ये सब भी अंडे के अंदर पाय जाते हैं तो ये तो हो गया अंडे का basic nutritional analysis अब मैं आपको ऐसे facts बताऊंगा जिने जानने के बाद आप एक good quality और bad quality अंडे के बीच में difference बता सकते हैं जो पहला test है उसके अंडे को पानी के अंदर डूबो के देख सकते हैं अगर आपका अंडा डूब गया तो इसका मतलब वो fresh है और अगर वो तैर रहा है तो इसका मतलब वो पुराना अंडा है क्योंकि हम जानते हैं अंडे के अंदर छोटे छोटे चोटे स्पोर्स होते हैं और जैसे जैसे समय बीपता है उसके अंदर से water release हो जाता है जो कि अंडे को हलका बनाते हैं तो यही वज़य है कि समय के साथ-साथ अंडा पानी के उपर तैरने लगता है और दूसरा जो सबसे famous टेस्ट है वो candling टेस्ट कहा जाता है यानि आप कमरे के अंदर अंधिरा करकर अंडे के नीचे light on करके चेक करते हैं कि अंडे के अंदर pores का size कितना है तो अगर आपको बड़े-बड़े pores दिखाई दे रहे हैं तो इसका मतलब उस अंडे की quality अच्छी नहीं है और भी बहुत सारे टेस्ट हैं जिनके बारे में हम details से आपको आने वाली videos में बताएंगे अब मैं आपको उस अंडे के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे खाने के बाद आपकी सभी बिमार्या दूर हो सकती है इस अंडे को कहते हैं designer अंडा जिस तरह से एक designer आपके size के recording आपके कपड़े सीलता है उसी तरह से एक designer अंडे आपकी requirement के recording design किये जाते हैं और इनकी demand बहुत तेजी से बढ़ रही है जैसे की omega 3 fatty acid rich अंडे आते हैं जिसे खाने के बाद आपकी omega 3 की requirement पूरी हो जाएगी और इसी तरह मुर्गियों की diet change करकर के हम अंडे की nutrition value भी change कर सकते हैं और accordingly अंडा design किया जा सकता है तो आपको अंडे के बारे में अब काफी चीज़े पता लग गई होगी तो आप अंडे को अपनी diet के अंदर जरूर include कीजिए अगर आप confused हैं के अंडे vegetarian हैं non-vegetarian तो हम आपकी ये confusion भी दूर कर देंगे तो आप ये हमारी वीडियो ज़रूर देखें यहां i button पर click करके हम आशा करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आप इस तरह की और वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हमारी नई नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे